बिल्वारा में कर्फ्यू से बंद बाजारों और विवस्थाओं का जायजा लेने जिला करेक्टर शिप्रसाद एम नकाते आज निरिक्षर पर निकले इस दुरान उन्होंने बाजार में कई व्यापारियों से भी बात किये और हाला तो कुछ जाना इसके बाद नकाते महत्मा गांधी चिकतसाले पहुचे जहां उन्होंने मरीजों की हालचाल जानकर उनसे बात भी गी उन्होंने मरीजों से बात करके उनके समस्याओं को भी सुनकर निदान के लिए अस्पताल अधिक्षक डॉक्टर अरुन गोड को दिशा निर्दीश भी दिये जिला करिक्तर शिप्रसाद M. नकाते ने कहा कि शेहर में कर्फ्यू लगा हुआ है और उसकी पालना हो रही है या नहीं इसका निर्दीशन किया गया है लोगों को आवशेक सुविधाए घर पर ही पहुचाई जा रही है जिससे की आमचन अपने घर पर ही रह सके अस्पताल में निर्दीशन के दुरान ऑक्सिजन और अन्य व्यवस्ताओं को लेकर हमने अस्पताल अधिक्षक अरुन गोर से वारता की है अस्पिताल में बैट की व्यवस्था के सवाल पर नकाते ने कहा कि हमारे पास पर्याप्त बैट व्यवस्था है मगर अगर कोई गंभीर बिमार है तो उसे इलाज के लिए अजमेद जैपुर के अस्पितालों में भी रैफर करना पड़ रहा है कर्फिय ओर्डर लगे हुए है उसकी पालना शेर में वरीगी ने उसके लिए सिटी राउंड लिया और अन्नेसेसरी लोगों का आवागमन नहीं रहें क्योंकि किरानी का सामान डोस्टिप दिलिवरी दिया जा रहा है सब्जी मंडी के लिए ठेलों को गलियां बाट दी गई है तो लोगों को किसी लिए घर से बाहर निकलने की ज़रूरत नहीं है जीले में परोना की संक्रमन की स्थिती बढ़ती जा रही है और ऐसे परस्थितियों में अगर अपने आपको खुद को और अपने परिवार को सुरक्षित रखना है तो लोग घर से बाहर नहीं निकले तो इसी परिप्रिक्ष्ट में मैं साथ ही अस्पताल करने भी आया हूं और इनकी जो जो समझ्चाय है जैसे ऑक्सिजन की मांग है अन्य चीजों की मांग है वो परावर बूर्टी हो रहे हैं और पेशन्ट को सभी इलाज मिले इस चीज को निरिक्षन करने के लिए देखा गया है कि हमारे पास हाइफ लो ऑक्सिजन के बेड़ हमने पिछले पास दिनों में साड़े चार सु बेड़ बढ़ा है संक्रमन की स्थिती ज्यादा है ऐसी परस्थिती में बेड़ लगातर बगते जा रहे हैं किन्तु हमारे लगातर अजमेर से और अन्य नेवरिंग जिले से इसलिए रेपराल भी किया जा रहा है